भरोसा रख खुद पे, यहाँ तक आए हो तो आगे भी जाओगे। जीवन में अगर सफलता चाहिए तो मेहनत पर विश्वास करें, किस्मत के सहारे तो जुआ खेला जाता है। Hello everyone, welcome back to my educational YouTube channel Commerce Knowledge Pool. मैं हूं प्रोफेसर दिशिता सेठिया और आज मैं 12th स्टैंडर्ड स्टूडेंट्स के लिए एक इम्पॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूं। जी हाँ, जितने भी 12th स्टैंडर्ड स्टूडेंट्स हैं Maharashtra स्टेट बोर्ड के, उनके लिए आज का वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव एंड इम्पॉर्टेंट रहने वाला है। जैसे कि मैंने कहा, भरोसा रख खुद पे, यहाँ तक आए हो तो आगे भी जाओगे। जीवन में अगर सफलता चाहिए तो मेहनत पर विश्वास करें। यस स्टूडेंट्स, लास्ट ऑप्शन आप सभी के लिए है कि आपको मेहनत करना पड़ेगा, हार्डवर्क करना पड़ेगा, तभी जाके आपके बोर्ड एग्जाम्स आप अच्छी तरह से क्रैक कर पाओगे। So last and final option आपको ही करना है, दैट इज़ हार्ड वर्क करना है। बट हार्ड वर्क हम किस तरह से करें, कैसे हम प्रैक्टिस करें ताकि हम बोर्ड एग्ज़ाम को आसानी से क्लियर कर पाए, ये सब कुछ मैं आज इसी वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। तो अगर आप चैनल पे न्यू हो, मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हो, तो I request you all to please like it, share it and subscribe it, even on your notification bell icon for latest and useful information. आपको इसी चैनल पे OC, SP, Economics and BK के revision series and informative videos हमेशा मिलते रहेंगे। So please subscribe it and on your notification bell icon. Students, अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो आपके बोर्ड एग्ज़ाम वन मंथ में आने वाले, एक, एक महीने में आपके एग्ज़ाम्स आने वाले। बट अगर आपने अभी तक पढ़ाई शुरू नहीं की या किस तरह से शुरू करना है, तो आज का वीडियो आप सभी के लिए है। अगर जिसने पढ़ाई शुरू की है, जिसको अच्छे मार्क्स से पास होना है, उनके लिए भी ये वीडियो आज काफ़ी इम्पॉर्टेंट बनेगा। तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। स्टूडेंट्स, अगर हम पढ़ाई करना चाहते बट अगर हमने पढ़ाई अच्छी तरह से नहीं की तो कोई उसका मतलब ही नहीं बनेगा। So practice does not make perfect, only perfect practice make perfect. Very important, सिर्फ प्रैक्टिस करते रहने से कुछ नहीं होगा। अगर हमें प्रैक्टिस करना है तो सही तरीका भी पता होना चाहिए ताकि हम अपने टारगेट तक पहुंच पाए। So it is very important, practice does not make perfect, only perfect practice make perfect. इसीलिए मैं आपके साथ आज, आज इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ कुछ इम्पॉर्टेंट बोर्ड एग्ज़ाम के पेपर्स, जो अगर आप वो पेपर्स को सॉल्व करते हैं तो डेफिनेटली आप अपने एग्ज़ाम्स को क्रैक कर पाएंगे।
So what are the benefit of solving practice papers? You can get an idea about the paper pattern. Definitely students, आपने क्वेश्चंस तो बहुत सारे पढ़े होंगे, बट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कोई भी एग्ज़ाम अटेम्प्ट करने से पहले कि हमें पेपर पैटर्न पता हो। तो अगर आप प्रैक्टिस पेपर सॉल्व करते हैं तो डेफिनेटली आपको एक आइडिया मिलेगा कि आपका पेपर पैटर्न कैसा है। Get an idea about the type of question asked. जैसे कि हम बात करेंगे question number 2, question number 3, question number 4, question number 5, 6, उसमें कौन से टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 में आपके कंसेप्ट्स कौन से ज़्यादा रिपीट हुए हैं। क्वेश्चन नंबर 4 में आपके कौन से डिस्टिंग्विश रिपीट हुए हैं। क्वेश्चन नंबर 8 में जो लास्ट क्वेश्चन आपका होता है 8 मार्क्स का, उसमें आपको कौन सा क्वेश्चन या कौन से चैप्टर में से क्वेश्चन पूछा गया है, ये आपको आइडिया कब मिलेगा जब आप प्रैक्टिस पेपर को सॉल्व करेंगे। प्रैक्टिस पेपर सॉल्व करते करते आप खुद को भी टेस्ट कर पाओगे कि आपको कितना आता है या फिर आपको कितना और मेहनत करना है। Know your strength and weakness. जब आप प्रैक्टिस पेपर सॉल्व करोगे तभी आपको एक आइडिया मिलेगा कि हमारा कितना पढ़ के हो चुका है या कितना पढ़ना बाकी है। So definitely you can identify your strength and weakness and understand the time management. Definitely student, जब हम प्रैक्टिस पेपर को सॉल्व करते हैं, विदाउट सीइंग सॉल्व करते हैं, तो आपको एक आइडिया मिलेगा कि कितना टाइम लग रहा है आपको लिखने के लिए। अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे जिसको ये लगता होगा कि मैम हमारा पढ़ के नहीं हुआ, हम प्रैक्टिस पेपर कैसे सॉल्व करें। तो स्टूडेंट्स, मेरे ही चैनल पे प्लेलिस्ट पे अगर आप जाके देखोगे तो वहाँ पे कंप्लीट पेपर पैटर्न दिया है for OC, SP, economics and BK। Even उसका टाइम मैनेजमेंट भी दिया है, तो आप वो वीडियो को चेक कर सकते हो ताकि आपको समझ में आए कि टाइम मैनेजमेंट कैसे आपको करना है, उसी के साथ कौन पेपर पैटर्न कैसा है, उसके अकॉर्डिंगली कैसे हम स्टडी करें। And the most important, OC, SP, economics के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मैंने प्लेलिस्ट पे दिए हैं, तो आप वो वीडियोस भी चेक कर सकते हो। अगर आपको नहीं पता तो मैं इस वीडियो में डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक प्रोवाइड करूंगी ताकि आप वहां से क्या कर पाओगे, आप चेक कर पाओगे ना, अकॉर्डिंगली स्टडीज़ कर पाओगे। Next thing, how many papers to solve. अभी जब हम प्रैक्टिस पेपर सॉल्व करेंगे तो कितने पेपर्स हमें सॉल्व करने, so depends on your preparation. अगर आपका सब कुछ पढ़ के हो चुका है तो daily you can take one paper of particular subject and accordingly you can proceed. But अगर आपका पढ़ाई नहीं हुआ है तो at the start you can solve at least 2 papers. College के प्रीलिम पेपर्स होंगे वो आप बार बार सॉल्व कर सकते हो। मैं जो आपको इंपॉर्टेंट पेपर्स दे रही हूँ वो आप सॉल्व कर सकते हो। So at least 2 papers in a week तो आपको सॉल्व करने। Solve in a given time. आपको 80 मार्क्स का पेपर के लिए 3 आवर्स दिया गया है, बट अभी अगर हम देखेंगे, जैसे कि आपको पता है सभी को कि आपको हाफ एन आवर इंक्रीज किया गया है, सो साढ़े तीन घंटे के अंदर हम पेपर लिख पाते हैं कि नहीं वो भी आपको चेक करना है। एंड नो डिस्ट्रैक्शन, जब आप पेपर सॉल्व करोगे तो स्टूडेंट्स आपका मोबाइल साइड में होना चाहिए, आप शांत जगह पे बैठ के अ, पेपर को सॉल्व करना है, ताकि आपको पता चले कि हम पेपर अच्छी तरह से सॉल्व कर पा रहे हैं कि नहीं। So the most important thing, अभी जो प्रैक्टिस पेपर का लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, वहाँ पे जाके आप अपने प्रैक्टिस पेपर को सॉल्व कर सकते। So I hope the video was useful to you all. Next thing, the most important, practice like a champion. Yes student, सबको चैंपियन तो बनना होता है, एक पर्टिकुलर गोल तक पहुंचना होता है, टारगेट तक पहुंचना होता है, 80, 85, 90% सभी को लाना होता है। But the most important, you have to practice like a champion. अगर आप उसके तरफ प्रैक्टिस ही नहीं करोगे तो कभी भी पहुँच ही नहीं पाओगे। सो, जो भी आपके रिक्वायर्ड डाउट्स है डेफिनेटली मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए एंड अकॉर्डिंगली हम आगे प्रोसीड करेंगे। उसके अलावा आपके लिए मैं रिवीजन सीरीज लाने ही वाली हूँ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बैक क्वेश्चंस ऑलरेडी मेरे चैनल पे अवेलेबल है। Still what you want from my side please mention me in the comment box. So thank you all for love and supporting. Keep supporting. Thank you.